The task barbie में आप सभी का स्वागत है। सभी लोग आंगन में बैठकर बातें कर रहे हैं। बेटा, क्या आप दोनों खाना बनाना सीखना चाहती हो क्या?
हाँ मम्मी, हम सीखना चाहते हैं।
अच्छा ठीक है, फिर ले आओ बर्तन और बनाओ, मैं सिखाती हूँ तुम्हें।
लेकिन मम्मी, सारे बर्तन तो घर की रसोई में है।
जो जो बर्तन चाहिए घर के अंदर से ले आओ और बनाना शुरू करो।
हाँ riya kiya, इस काम में हम दोनों तुम दोनों की मदद करेंगे।
होले होले किया मजा आएगा, चलो बर्तन लेने। आज तो बहुत मजा आएगा, हम दोनों खाना बनाना सीखेंगे।
दोनों बर्तन लेने चले जाते हैं।
अरे कितना भारी है, सर के ऊपर रख के लाना पड़ रहा है। मम्मी ये लो भगोना, मैं अंदर से और बर्तन लेकर आ रही हूँ।
riya kiya दोनों जल्दी जल्दी से बर्तन लाने लगते हैं।
लो मम्मी, हम सारे बर्तन ले आए।
बर्तन तो ले आए, अब अंदर से नमक, चावल, दाल, आलू, मिर्च भी ले आओ, तभी तो कुछ बन पाएगा।
ठीक है मम्मी, हम अभी ला रहे हैं। हम दोनों तो बुद्धू हैं, जो बनाना था वो तो लाए ही नहीं। हाँ यार। <laughs> मम्मी मम्मी ये देखो, मैं दाल लेकर आ गई। और मम्मी ये देखो, मैं तो चावल भी लेकर आ गई हूँ। अरे ये सब्जी वाली टोकरी तो बहुत ज्यादा भारी है।
मम्मी दाल, चावल और सब्जियाँ हम लेकर आ गए हैं। यश तुम अंदर से चूल्हा ले आओ, फिर खाना बनाना शुरू करते हैं।
ठीक है, मैं अभी चूल्हा लेकर आता हूँ।
यश चूल्हा लेने के लिए घर के अंदर चला जाता है।
इन दोनों के चक्कर में मैं कितना ज़्यादा परेशान हो रहा हूँ।
किया बेटा, अगर तुम दाल बना रही हो तो ऐसा करो, दाल को एक बर्तन में निकालो और धोकर ले आओ, तब तक मैं चूल्हे पर बर्तन चढ़ा देती हूँ।
ठीक है मम्मी, मैं जल्दी से दाल निकाल कर धोकर ले आती हूँ। मम्मी दाल कितना लूँ आप बता दो, चार जन नहीं तो खाएंगे हम।
बस बेटा बस, हो गया, इतना ही रहने दो।
मम्मी मैं स्विमिंग पूल के पास जा रही हूँ और वहीं से जल्दी से दाल धोकर लाती हूँ।
किया स्विमिंग पूल के पास दाल को धोने लगती है।
आज मम्मी कम से कम हम लोगों को खाना बनाना तो सिखा रही है। दाल तो धुल गई, अब जल्दी से लेकर चलती हूँ, मम्मी जल्दी से बनाना सिखा देगी।
अब आप दोनों बिल्कुल ध्यान से देखना।
ठीक है मम्मी।
सबसे पहले हम बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रख देंगे। जैसे ही पानी थोड़ा गर्म हो जाए वैसे ही उसके अंदर हम सारी दाल डाल देंगे। बेटा इसे दो मिनट तक थोड़ा पकने देंगे, फिर उसके बाद मसाला ऐड कर देंगे। अब इसके अंदर हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और फिर इसको अच्छे से चला लेंगे। एक बार चलाने के बाद हम इसको अच्छे से ढक देंगे।
अरे वाह, दाल बनाना इतना आसान है क्या?
हाँ किया बेटा।
अब ऐसा करती हूँ, जब तक दाल पक रही है तब तक सब्जी काट लेती हूँ, फिर उसके बाद आराम से सब्जी बनाऊंगी। निहारिका प्याज काटने लगती है।
ओह नो, इतनी प्रॉब्लम हो रही है प्याज काटने में। मम्मी आप रो क्यों रहे हो, पहले ये बताओ।
बेटा मैं रो कहाँ रही हूँ, ये प्याज रुला रहा है मुझे, तभी तो तुम दोनों को प्याज काटने के लिए नहीं दी, नहीं तो तुम दोनों ही रोती रहती।
हाँ मम्मी आपने सही कहा।
अच्छा बेटा, दाल अब पक गई होगी, मैं जल्दी से दाल को उतार देती हूँ। निहारिका दाल को चूल्हे पर से उतार देती है। अब देखो बेटा, अब हम बनाएंगे सब्जी। सब्जी बनाने के लिए कढ़ाई में सबसे पहले तेल डालेंगे। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा वैसे ही हम प्याज को आराम से डालेंगे। प्याज को हम थोड़ा ब्राउन होने तक के लिए चलाते रहेंगे और थोड़ी देर में प्याज ब्राउन हो जाएगा। हमारा प्याज ब्राउन हो चुका है। अब हम इसके अंदर डालेंगे टमाटर और मिर्च। अब टमाटर को गलने तक हम इसको अच्छे से चलाएंगे और पकने देंगे। हमारा टमाटर गल चुका है। अब हम इसके अंदर डालेंगे आलू। सारी चीज़ें हमें तेल के अंदर आराम आराम से डालनी है ताकि तेल के छींटे हमारे ऊपर ना आए। आलू डालने के बाद हम इसको अच्छे तरीके से चलाते रहेंगे। अब हम इसके अंदर डालेंगे सब्जी मसाला। मसाला डालने के बाद इसे भी हम अच्छे तरीके से चला लेंगे। सारी चीज़ें मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे पानी और सबसे लास्ट में डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक। थोड़ी देर में हमारी सब्जी बनकर रेडी हो जाएगी।
आलू टमाटर की सब्जी ऐसे बनती है, वाह मुझे तो समझ में आ गया। मुझे भी समझ में आ गया।
हाँ बेटा, खाना बनाना बहुत ही आसान है।
आखिर मुझे भी सब्जी बनाने आ गई, अब मैं भी इजीली बना लूंगा।
अच्छा अब ये बताओ, चावल किसको किसको बनाने आता है?
मुझे आता है और मुझे भी आता है।
अच्छा तो फिर ठीक है, तुम दोनों ही चावल बनाओ, लेकिन अब मैं कुछ नहीं बताऊंगी, तुम दोनों को ही चावल बनाना होगा, ठीक है?
ठीक है मम्मी, हम चावल बना लेंगे। मम्मी देखो, सबसे पहले हम पानी को गर्म होने देंगे, फिर उसके अंदर हम चावल डाल देंगे। अब इसे उबलने देंगे और 15-20 मिनट में हमारा चावल बनकर रेडी हो जाएगा।
देखो मम्मी, अब हमारा चावल बनकर तैयार होने वाला है।
हाँ बेटा, हमारा चावल रेडी हो गया है। अब आप जाकर बैठ जाइए, मैं आप लोगों को खाना सर्व कर देती हूँ। फिर आप लोग खा कर बताना कि खाना कैसे बना है।
ठीक है मम्मी, मैं कुर्सी लेकर बैठने जा रही हूँ, आप जल्दी से लाओ, फिर मैं आपको बताती हूँ खाना कैसा बना है। हाँ मम्मी, जल्दी जल्दी निकालो हमारा खाना।
निहारिका सबके लिए खाना निकालने लगती है। बेटा, अब आप लोग खाना टेस्ट करके बताओ कि खाना कैसा बना है।
वैसे निहारिका, खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है। मैं आपको टेस्ट करके बताता हूँ कि कैसा बना है। हम्म, यम्मी, खाना तो बहुत टेस्टी बना है।
हाँ मम्मी, खाना बहुत टेस्टी है। हाँ, मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है।
वाह निहारिका, तुमने खाना बहुत अच्छा बनाया है।
मजा आ गया मम्मी।
बेटा, अब तो तुम ये सब खुद बना लोगे ना?
हाँ मम्मी।
दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching this video. Bye bye.